नमस्कार। बच्चों, पूर्व वीडियो में मैंने घनानंद की काव्य प्रवृत्तियों पर चर्चा की थी। आज हम घनानंद की विरहानुभूतियों पर चर्चा करेंगे। देखिए, वेदना हृदय की मादक टीस है तथा विरह प्रेम की कसौटी है। प्रेम की तीव्रता विरह से ही मापी जाती है। संयोग काल में प्रिय के रूप दर्शन व सानिध्य के कारण प्रेमी का हृदय वासनाभिभूत रहता है, किंतु विरह में वासना का कलुष नष्ट हो जाता है और जो कुछ शेष बचता है वह पूर्णतः उदात्त, सात्विक और निष्कलुष होता है। विरह से ही प्रेमियों की दृढ़ता, निष्ठा, अनन्यता एवं आतुरता का बोध होता है। इसीलिए विरह काव्य सर्वाधिक मार्मिक, चित्ताकर्षक एवं हृदय विदारक माने गए हैं। घनानंद विरही थे। उनकी सुजान ने उनके साथ विश्वासघात किया, इसीलिए उनका हृदय सुजान के प्रति उत्कृष्ट प्रेम एवं विरह से युक्त था। घनानंद की विरह वेदना स्वानुभूत होने से अत्यधिक मार्मिक एवं प्रभावोत्पादक बन गई है। उसमें जो टीस, कसक एवं तड़प है वह सब आंतरिक है। विरह की बाहरी नाप जोख में उसमें नहीं है। बिहारी के विरह <clears throat> विरह वर्णन में जहाँ शारीरिक ताप एवं विरहजन्य कृशता का अत्युक्तिपूर्ण उल्लेख है, वहीं घनानंद के के विरह वर्णन में हृदय की आंतरिक हलचल है। इसीलिए वह वियोग बाहर से प्रशांत एवं गंभीर दिखाई पड़ता है। घनानंद की विरह वेदना अकृत्रिम एवं स्वानुभूत है तथा उसमें हृदय पक्ष की प्रधानता है। उनके विरह वर्णन का निरूपण हम निम्न बिंदुओं पर करेंगे। पहले विरह की तीव्रता। घनानंद के हृदय में प्रिय का रूप इस तरह बसा हुआ है कि एक पल भी सुजान का वह रूप उनकी आँखों से ओझल नहीं होता। उनके उत्कृष्ट विरह का मूल कारण यही रूपाशक्ति है। प्रिय के रूप की विभिन्न छटाएँ उनकी कल्पना में घूमती रहती हैं। वह रूप उनके हृदय में ऐसा बस गया है कि उसे निरंतर देखने की प्रबल इच्छा मन में बनी हुई रहती है। आँखों की कुछ ऐसी आदत बन गई है कि वे उस रूप को देखकर ही तृप्त होती हैं। अपनी इस रूपाशक्ति का उल्लेख करते हुए घनानंद सुजान को संबोधित करते हुए कहते हैं, रावरे रूप की रीति अनूप नयो नयो, लागत ज्यों लागत ज्यों ज्यों निहारिये, त्यों इन आँखिन बानी अनोखी अघानी, कहूँ नहीं आन तिहारी।
एक ही जीव हुतो सु हुतो हुतो सु तो वारियो सुजान, संकोच और सोच सहारिये, रोकी रहे न दहे घन आनंद, बाबरी रीझ के हाथ न हारिए। तो इस पागल बना देने वाली प्रीति के हाथों में पड़कर बुरी तरह हार गया हूँ, ऐसा घनानंद कहते हैं। वह रोकने पर रुकती नहीं और भीतर ही भीतर मुझे जलाती रहती है। इसका दूसरा बिंदु लेते हैं, हार्दिक अनुभूति का चित्रण। घनानंद के विरह में न बाहरी उछल कूद है और न कृत्रिमता। उसमें स्वानुभूत वेदना का सरल, स्वच्छंद एवं अकृत्रिम चित्रण किया गया है। जहाँ हार्दिक अनुभूतियों का चित्रण होता है, वहाँ आडंबर और प्रदर्शन के लिए कोई स्थान नहीं होता। विरही की दशा बड़ी विचित्र होती है। उसे एक साथ अनेक विरोधाभासों में जीना पड़ता है। उसका हृदय तो उद्वेग की आग में जलता है, किंतु आँखों में <clears throat> सदा अश्रु वर्षा होती रहती है। इस प्रकार वह जलता भी है और भीगता भी है। जैसे इन, इसमें देखिए, इन पदों में अंतर उद्वेगदायी आखिन प्रवाह आँसू, देखी अटपटी चाह भाजनी दहनी है। साइबो न जाइबो हूँ, हसीबो न रोइबो हूँ, खोई खोई आप ही में चेटक लहनी है। अब तीसरा बिंदु, प्रिय की निष्ठुरता। घनानंद का प्रेम विषम प्रेम है। वे सुजान के प्रति जितने उत्कृष्ट उत्कृष्ट प्रेम से भरे हुए हैं, उतनी ही निष्ठुरता एवं निर्मता निर्ममता वह दिखाती है। प्रिय की यह निर्दयता, निष्ठुरता घनानंद को अपने मार्ग से नहीं डिगा पाती। वे उपालंब देते हुए कहते हैं कि तुमने पहले तो मीठे मीठे बोल सुनाकर मुझे अपने प्रेम के जाल में फांस लिया और अब इस प्रकार से हृदय को जला रहे हो। यह कहाँ का न्याय है? कहीं ऐसा न हो कि तुम्हें भी मेरी तरह जीवन में बेचैन होना पड़े। जैसे देखिए इन पंक्तियों में, भय अति निठुर मिठाई पहचानी डारी, याही दुख हमें जग लाग हाय हाय है। तुम तो निपट निर्दयी गई भूल सुधी, हमें सूल सेलन सो क्यों न हुई, क्यों न हूँ भुलाई है। मीठे मीठे बोल बोल ठगी पहले तो तब, अब जित जारत कहो धो कौन न्याय है। सुन, सुना, सुनी है कि नाही यह प्रकट कहावत जू, काहू कलपाई है सो कैसे कलपाई है। तीसरा बिंदु, <clears throat> अंतर्वृत्तियों का की अधिकता। घनानंद के विरह में मनोवेगों की प्रधानता है तथा हृदय की टीस, तड़प व वेदना को वे अपने काव्य में व्यक्त करते हैं। वे अन्य रीतिकालीन कवियों की भांति शास्त्रीय पद्धति पर विरह निरूपण नहीं करते।
अपितु मन में उठने वाले भावों का यथातथ्य चित्रण करते हैं। उनका हृदय व्याकुलता की आग में जलता रहता है, अंग प्रत्यंग विरह विकल होकर उबलते से रहते हैं, प्राण निरंतर विरह वेदना में तप्त होते हैं और इस कारण वे धैर्य धारण नहीं कर पाते। अंतर आँच उचास तचे अति अंग उजी से उद्वेग की आवस। ज्यों कहलाई मसो, मसूसनी उमस, क्यों हूँ कहूँ सुधरे नहीं थावस। प्रिय को पाने के लिए वे क्या नहीं कर सकते। यदि प्रिय की प्राप्ति संभव हो तो वे धरती धरती में धंसने और आकाश को चीरने के लिए भी तैयार हैं। यहाँ लाक्षणिक अर्थ यह है कि प्रिय से मिलने के मिलने के लिए वे असंभव को भी संभव करने में, संभव करने का प्रयास करते हैं या उसकी सामर्थ्य रखते हैं। जो घन आनंद ऐसी रुचि तो कहा बस हो, कहा बस है अहो प्राणनी पीरो। पाँव पाँव कहाँ हरिहाई तुम्हें धरती में धसों की आकाश ही आकाश ही ज़ीरो। <clears throat> अगला बिंदु देखिए इसका, उपालंब भावना। घनानंद एकनिष्ठ अनन्य प्रेमी थे, जबकि सुजान ने उनके प्रति निश्चल प्रेम की भावना नहीं दिखाई थी, इसलिए घनानंद उनके, उसके प्रति उपालंब भाव से भरे हुए हैं। इस उपालंब में उनका उत्कृष्ट प्रेम भाव व्यंजित है। वे प्रिय को कपटी, विश्वासघाती, निर्मोही, निर्दयी कहते हैं और स्वयं को दीनहीन, दुखी और एकनिष्ठ प्रेमी बताते हैं। प्रिय सुजान के व्यवहार की आलोचना करते हुए और उसे उपालंब देते हुए वे अपने हार्दिक उद्गारों को निम्न पंक्तियों में व्यक्त करते हैं। क्यों हँसी हेरी हरियो हेरा और क्यों चित के चित चाह बढ़ाई, काही को बोल सुधा सुधा सने बैनन चैनन मैं निसैन चढ़ाई। सो सो सुधि मोही मैं घनानंद सारथी क्यों हूँ कड़े न कड़ाई। मीत सुजान अनीत की पार्टी इतै पै न जानिए कौन पढ़ाई। अगला देखिए विषम प्रेम का चित्रण। उभय पक्षी प्रेम में संयोग संयोग सुख के मादक चित्र देखे जाते हैं, किंतु एक पक्षी जो एकाकी प्रेम होता है उसमें हृदय की तड़प, चित्कार एवं प्रिय की निष्ठुरता का निरूपण होता है, जिससे वह मार्मिक और हृदय द्रावक बन जाता है। घनानंद का सुजान के प्रति प्रेम भी इसी प्रकार का है, इसलिए यह विषम प्रेम है। घनानंद के हृदय में सुजान के लिए जितनी व्याकुलता है उसका एक अंश भी सुजान के हृदय में दिखाई नहीं देता। वह तो सुजान के लिए तड़पते हैं, पर सुजान को उनकी रंज रंज मात्र भी चिंता नहीं। घनानंद को इस बात की भी परवाह नहीं कि प्रिय उन्हें चाहता है या नहीं, वे तो निर्द्वंद भाव से उसे प्रेम किए जाते हैं। जैसे कहते हैं, चाहो अन चाहो जान प्यारे पे आनंद घन, प्रीति रीति विषम सु रोम रोम रमी है। सातवां, अगला देखिए, प्रतिगत उद्दीपन का चित्रण। घनानंद की विरह वेदना प्रकृति के उद्दीपन से और भी बढ़ जाती है। प्रकृति उनके विरह को उद्दीप्त कर रही है। यह कोयल कूक कूक कर न जाने किस जन्म का बैर निकाल रही है। मोर और चातक भी कान फोड़ रहे हैं। पुरवैया हवा अंगों को जला रही है। लगता है प्रकृति के ये सभी उपादान दल बांधकर वियोगी घनानंद को सताने का प्रण ठान कर एकत्र हो गए हैं। देखिए कितने सुंदर इसमें श्रव्य बिंब का उदाहरण भी देख सकते हैं इसमें। कारी कूर कोकिला कहाँ को बैर काढ़ती री, कूकी कूकी अब ही करेजो किन कोरी ले। पड़े पैणे परे पापी ये कलापी निस ज्यों ज्यों ही चातक घातक त्यों ही तुहु कान फोरी ले। संदेश प्रेषणीयता देखिए। विरही विरही प्राय प्रिय के पास अपनी विरह वेदना का संदेश प्रेषित करने के लिए किसी न किसी की खोज में रहते हैं। घनानंद ने बादल को अपना संदेशवाहक बनाकर यह अनुरोध किया कि उस विश्वासघाती सुजान के आँगन में मेरे आंसुओं को ले जाकर बरसा दो। कहते हैं, घन आनंद जीवन दायक हों कछु मेरियो पीर हिये परसों। कबहू वा बिसासी सुजान के आँगन मो असुवन हूँ बरसो। इस प्रकार वे पवन से आग्रह करते हैं कि प्रिय की चरण रज ले आ, मैं उसे अपनी आँखों से लगाकर शांति पा लूँगा। एरे एरे बीर पौन तेरो सबे और गौन बीरी, तोसो और कौन मने ढरकाही बानी ला बा, बानी दे। विरहा बीथी की मूरी आँखन में राखो पूरी, धूरी तिन पा, पायन की हाहा नेकु आने दे। इस प्रकार से घनानंद का जो विरह वर्णन है अति हृदयग्राही है, हृदय द्रावक है। घनानंद के विरह में वासना की गंध तनिक भी नहीं है, उसमें कामुकता का रंच मात्र भी रंच मात्र भी कामुकता नहीं है। वह पूरी तरह सात्विक, उदात्त एवं दिव्य है। उसमें पवित्रता एवं आध्यात्मिकता के दर्शन होते हैं। उसमें हृदय की गहराई है, मनोव्यथा का सहज एवं स्वच्छंद चित्रण है तथा विरह के उद्गारों का स्वाभाविक कथन भी उसमें दिखने को मिलता है। निस्संदेह घनानंद के विरह वर्णन में एक पावनता है तथा उसमें हृदय पक्ष की प्रधानता है। अपनी सात्विकता, उदात्तता, सरलता व आध्यात्मिकता के कारण घनानंद का विरह वर्णन हिंदी में सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। उनका विरह स्वानुभूति पर आधारित है। वे अपनी अनुभूतियों को लिपिबद्ध कर रहे हैं, इसीलिए दिनकर जी ने घनानंद के विरह पर टिप्पणी करते हुए कहा कि वे अपने आंसुओं से रो रहे हैं, किराए के आंसुओं से नहीं।
इस सात्विकता एवं उदात्तता के कारण ही घनानंद को यदि विरह का सम्राट कहें तो अतिशयोक्ति नहीं होगी।